दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ऐसी इंडिया की 5 कौन सी कंपनीज हैं जिनमें FIIs का स्टेक बहुत ज्यादा है। अब आप ये जानना चाहते होंगे कि FIIs क्या होती हैं, तो दोस्तों इसको बोलते हैं Foreign Institutional Investors, मतलब कि इंडिया के बाहर के लोग, बाहर की बड़ी बड़ी कंपनीज जो इंडिया की कंपनीज में आके इन्वेस्टमेंट करती हैं। और आप ये जानने में बहुत इंटरेस्टेड होंगे कि इंडिया की कौन सी लार्ज कैप कंपनीज में सबसे ज्यादा FIIs ने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। मैं जगदीप सिंह आपका स्वागत करता हूं Groww चैनल में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक Groww के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से Groww के चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पे हम हर वीक 3 से 4 वीडियोस एजुकेशनल पर्पस के ऊपर डालते हैं जो आपको एक बहुत ही अच्छा और इंटेलिजेंट इन्वेस्टर बनने में काफी हेल्प कर सकता है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और बात करते हैं सबसे पहली कंपनी की जिसमें FIIs का स्टेक बहुत ज्यादा है। तो अगर मैं बात करूं एक ऐसी कंपनी की, तो इस कंपनी का नाम है ICICI bank. तो ये एक बैंक है जिसमें FIIs का स्टेक काफी ज्यादा है। अगर मैं परसेंटेज की बात करूं तो ICICI bank में FIIs का स्टेक जो है 40% से भी ज्यादा का है। चलिए अब मैं थोड़ा सा बात करता हूं ICICI bank के बारे में। तो जैसे कि आपको पता है कि ICICI bank एक बैंकिंग सेक्टर का second largest private sector bank है। तो दोस्तों अगर मैं ICICI bank से रिलेटेड एक कुछ ही इंपॉर्टेंट रेशियोज के बारे में बात करूं तो जैसे कि मैंने आपको बहुत बार बताया कि बैंकिंग सेक्टर में बहुत इंपॉर्टेंट होती है एक रेशियो जो हमें बताती है कि प्राइस टू बुक वैल्यू कितना है, कि बुक वैल्यू पे बैंक की उसका भी करंट प्राइस कितना चल रहा है। तो अगर मैं ICICI bank के P/B ratio की बात करूं तो ICICI bank का P/B ratio 2 का है। अगर हम इसको इसकी इंडस्ट्री के साथ कंपेयर करें, बैंकिंग सेक्टर के साथ कंपेयर करें, तो बैंकिंग सेक्टर में कुछ एक बहुत बड़े बड़े बैंक हैं जिनका P/B ratio अभी इससे काफी ज्यादा है। जैसे कि अगर मैं Kotak Mahindra bank की बात करूं तो उसका P/B ratio 5 के आसपास का है। वहीं पे अगर हम HDFC bank की बात करें तो उसका P/B ratio 3 से ऊपर का है। तो इन सबके कंपैरिजन में ICICI bank का P/B ratio थोड़ा सा कम है। इसके अलावा अगर मैं इसके शेयर प्राइस की बात करूं तो अब इसका शेयर प्राइस 360 या 370 के आसपास ट्रेड करता है। लेकिन बीच में एक बार जब कोरोना वायरस की वजह से मार्केट डिप किया था तो इसका शेयर प्राइस एक टाइम पे 280 के आसपास ट्रेड करने भी लगा था। और डिप के बाद बहुत अच्छी रिकवरी दिखाई है इस बैंक ने और इसमें काफी ज्यादा इन्वेस्टमेंट किया हुआ है FIIs ने। अगर मैं ICICI bank के मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करूं तो ICICI bank का मार्केट कैपिटलाइजेशन 2,31,000 करोड़ के आसपास का है, जो इसको बना देता है इंडिया का second largest private sector bank. चलिए दोस्तों बात करते हैं सेकंड कंपनी की जिसमें FIIs का स्टेक बहुत ज्यादा है और इस कंपनी का नाम है zee entertainment. Zee entertainment की अगर मैं बात करूं तो आज से एक साल पहले तक इसका शेयर प्राइस 400 के आसपास ट्रेड करता था, जो अभी गिर के 200 से नीचे आ गया है। मतलब कि अपने पीक से इसका शेयर प्राइस 50% नीचे आ गया है। इसके अलावा अगर मैं zee entertainment के मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करूं तो इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन 18,000 करोड़ के आसपास का है। अगर हम बात करें कि zee entertainment में FIIs मतलब कि Foreign Institutional Investors का कितना स्टेक है, तो Foreign Institutional Investors का zee entertainment में 68% से ज्यादा का स्टेक है, जो कि एक बहुत ही बड़ा नंबर समझा जाता है।
इसके अलावा अगर मैं zee entertainment के पीई रेशो की बात करूं, प्राइस टू अर्निंग रेशो की बात करूं, तो इसका प्राइस टू अर्निंग रेशो 13 के आसपास का है। वहीं पे अगर मैं इसके पीई रेशो को इसके इंडस्ट्री के साथ कंपेयर करूं तो इस इंडस्ट्री में जहां पे zee entertainment operate करती है वहां पे इंडस्ट्री जो एवरेज है पीई रेशो का वो 25 से ज्यादा का है। मतलब कि इंडस्ट्री के कंपैरिजन में zee entertainment का जो पीई रेशो है वो काफी कम है। लेकिन हाल के दिनों में zee entertainment में थोड़ी सी प्रॉब्लम निकल के आई थी डेट की वजह से, जिसकी वजह से इसका शेयर प्राइस काफी नीचे चला गया था, लेकिन वापस अब इसने थोड़ी सी रिकवरी दिखाई है और इसके अलावा इसमें FIIs का स्टेक काफी ज्यादा है। चलिए दोस्तों बात करते हैं तीसरी कंपनी की जिसमें FIIs का स्टेक बहुत ज्यादा है, तो इस कंपनी का नाम है Bharti Infratel. अगर मैं भारती इंफ्राटेल के बिजनेस की बात करूं तो ये tower infrastructure service provider company है जो अलग अलग टावर्स को बनाती है, उनको ऑपरेट करती है, उनको ऑन करती है और ओवरऑल जो कम्युनिकेशन का इंफ्रास्ट्रक्चर होता है उसको डेवलपमेंट करने में हेल्प करती है। तो दोस्तों बहुत लोगों को ये लगता है कि ये सिर्फ एयरटेल की कंपनी है, लेकिन नहीं, ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर बनाती है अलग अलग कंपनीज को देती है और वहां से इसका अलग अलग जगह से रेवेन्यू निकल के आता है। तो अगर मैं बात करूं कि भारती इंफ्राटेल की, तो इसमें जो FIIs का स्टेक है वो 40% से ज्यादा का है। चलिए अब थोड़ा सा बात करते हैं भारती इंफ्राटेल के फाइनेंशियल पैरामीटर्स के बारे में। तो दोस्तों अगर मैं इसके मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करूं तो भारती इंफ्राटेल का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 40,000 करोड़ के आसपास का है। वहीं पे अगर मैं इसके पीई रेशो की बात करूं तो इसका पीई रेशो 19 के आसपास का है। वहीं पे अगर हम इसके पीई रेशो को इंडस्ट्री के साथ कंपेयर करें तो इंडस्ट्री का पीई रेशो भी ऑलमोस्ट सिमिलर है जो 23 के आसपास ट्रेड करता है। अगर मैं भारती इंफ्राटेल के शेयर प्राइस की बात करूं तो जब कोरोना वायरस की वजह से डिप आया था तो इसका शेयर प्राइस 140 के आसपास चला गया था, लेकिन अभी इसका शेयर प्राइस 218 के आसपास ट्रेड करता है। तो मतलब कि अपने डिप से वापस ऑलमोस्ट 50% ऊपर आ चुका है। तो दोस्तों अगर हम डेट लेवल की बात करें तो भारती इंफ्राटेल पे डेट लेवल बहुत ज्यादा नहीं है और इसके अलावा जो नेट ऑपरेटिंग कैश फ्लो होती है वो इनके लिए पॉजिटिव है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है जो कम्युनिकेशन सेक्टर से निकल के आती है। चलिए दोस्तों अब बात करते हैं फोर्थ कंपनी की जिसमें FIIs का स्टेक बहुत ज्यादा है और आपको सुन के हैरानी होगी कि ये कंपनी भी बैंकिंग सेक्टर से निकल के आती है और इस कंपनी का नाम है axis bank. अगर मैं आपको थोड़ा सा axis bank के बारे में बताऊं तो axis bank इंडिया का एक प्राइवेट सेक्टर से बैंक निकल के आता है। अगर मैं इसके मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करूं तो इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन 1,15,000 करोड़ के आसपास का है। अगर हम बात करें कि axis bank में कितनी इन्वेस्टमेंट है FIIs की, तो ये जो परसेंटेज है 45% के आसपास की निकल के आती है। दोस्तों इसके बाद अगर मैं बात करूं कि axis bank के बारे में कोई एक फाइनेंशियल पैरामीटर की, तो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल पैरामीटर जो axis bank के लिए निकल के आता है वो है प्राइस टू बुक वैल्यू। तो प्राइस टू बुक वैल्यू के केस में, जैसे मैंने आपको axis bank वाले केस में समझाया था, ये बताता है कि बैंक की बुक्स पे उसका प्राइस अभी कितना है, बुक वैल्यू पे भी उसका करंट प्राइस कितना निकल के आता है।
तो अगर मैं axis bank के पीबी वैल्यू की बात करूं तो axis bank का P/B ratio 1.6 के आसपास का है, जो कि ICICI bank से भी कम है, जो कि 2 का था। वहीं पे अगर हम इसको HDFC bank के साथ कंपेयर करें तो वो 3 से ऊपर निकल के आता है। अगर हम Kotak Mahindra bank की बात करें तो उसका P/B ratio 4.9 के आसपास का निकल के आता है, जो कि काफी बड़ा नंबर है बैंकिंग सेक्टर में। दोस्तों अगर हम पिछले एक साल की बात करें कि axis bank ने कितना रिटर्न दिया है, तो पिछले एक साल में axis bank ने नेगेटिव 50% का रिटर्न दिया है। अगर मैं आज से एक साल पीछे चला जाऊं तो इसका शेयर प्राइस ऑलमोस्ट 800 से ऊपर ट्रेड करता था, लेकिन अगर मैं आज की बात करूं तो इसका शेयर प्राइस 400 पे ट्रेड करता है। तो यहाँ पे मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग चीज बता देता हूं कि इसमें दो एग्जांपल बैंकिंग सेक्टर से निकल के आए हैं जिस वीडियो के टॉपिक के बारे में हम बात कर रहे हैं। तो आपके लिए कुछ और इंपॉर्टेंट रेशियो मैं आपको बता सकता हूं जो आप देख सकते हैं जब भी आप किसी भी फाइनेंशियल सेक्टर की कंपनी को एनालाइज करते हैं, मेनली जब बैंकिंग सेक्टर को एनालाइज करते हैं। जैसे कि कासा रेशो, जो हमें बताती है कि बैंक को जो कैपिटल मिलता है वो कितना करंट और सेविंग्स अकाउंट से आता है, क्योंकि वहां पे बैंक को सबसे कम खर्चा लगता है। इसके अलावा आप एनपीएस देख सकते हैं, ग्रोस और नेट एनपीएस, और इसके अलावा आप प्रोविजनिंग को बहुत ज्यादा ध्यान से देख सकते हैं। तो इन सब चीजों पे ध्यान देके आप एक अच्छी बैंकिंग सेक्टर के एक अच्छे बैंक का एनालिसिस करके उसको चूज कर सकते हैं ताकि आप उसमें इन्वेस्टमेंट कर सकें। चलिए बात करते हैं पांचवी और लास्ट कंपनी की जिसमें FIIs का स्टेक काफी ज्यादा है। तो दोस्तों जो पांचवी कंपनी निकल के आती है इसका नाम है Housing development finance corporation, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम HDFC भी बोलते हैं। अगर मैं इस कंपनी के बारे में आपको थोड़ा सा बताऊं तो इस कंपनी का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो 3,14,000 करोड़ के आसपास का है। वहीं पे अगर मैं FIIs की इन्वेस्टमेंट की बात करूं तो FIIs का सबसे ज्यादा इन्वेस्टमेंट लार्ज कैप कंपनीज में अभी करंटली HDFC के अंदर है, जो परसेंटेज अराउंड 70.9% के आसपास निकल के आता है। मतलब कि मेजर इन्वेस्टमेंट HDFC में FIIs ने किया हुआ है करंटली। इसके अलावा अगर हम HDFC के पीई रेशो का बात करें तो HDFC का पीई रेशो 18.6 का है। वहीं पर अगर मैं इसको इसकी इंडस्ट्री के साथ कंपेयर करूं तो इसकी इंडस्ट्री का जो पीई रेशो है वो 19.5 के आसपास का है। तो इसका पीई रेशो इंडस्ट्री के ऑलमोस्ट इक्वल है। दोस्तों अगर हम HDFC के रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें तो इसका रिटर्न ऑन इक्विटी 16% के आसपास का है, जो कि एक बहुत अच्छा नंबर है जो बेंचमार्क को बहुत अच्छे तरीके से बीट करता है। तो दोस्तों जो हम आज का वीडियो लेके आए थे प्योरली एजुकेशनल पर्पस के लिए लेके आए थे। हम कहीं पे भी ये नहीं बोलते कि जहां पे FIIs का स्टेक ज्यादा होता है वो कंपनीज आने वाले टाइम में अच्छा परफॉर्म करेगी। तो ये सिर्फ एक फैक्ट बेस्ड डिस्कशन था जिसमें हमने आपको बताया था कि FIIs का इन्वेस्टमेंट कौन सी कंपनीज में सबसे ज्यादा है, जहां पे दो बैंक्स निकल के आते हैं और इसके अलावा एक कम्युनिकेशन सेक्टर से कंपनी निकल के आती है और बाकी दो और कंपनीज निकल के आती हैं। लेकिन मैं फिर से आपको बता दूं कि अगर आपको एक अच्छी इन्वेस्टमेंट करनी है तो आपको एक अच्छी रिसर्च करनी पड़ेगी। एक अच्छी रिसर्च करने के बाद आपको डिसाइड करना पड़ेगा कि आपको आपका रिस्क कितना है और अपनी रिस्क कैपेबिलिटी के हिसाब से फाइनली आपको एक कंपनी में इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। और वो इन्वेस्टमेंट हमेशा एक लॉन्गर होराइजन के लिए होनी चाहिए। कम से कम 5 साल से ज्यादा का इन्वेस्टमेंट कीजिए ताकि आपको एक अच्छी रिटर्न मिल सके, जिस कंपनी में आप इन्वेस्ट करें वो कंपनी अच्छे से ग्रो कर सके और आपको एक अच्छी रिटर्न दे सके। इसके अलावा दोस्तों वॉलेटाइल टाइम्स में थोड़ा थोड़ा करके इन्वेस्टमेंट करते रहें और SIPs को बिल्कुल भी स्टॉप नहीं करें।
तो दोस्तों, अगर आपकी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके हमें बताएं कि इन 5 कंपनीज में से आपकी फेवरेट कंपनी कौन सी है जिसमें आप इन्वेस्टमेंट करने के बारे में सोच रहे हो, और आप रीजन भी दे सकते हैं ताकि लोगों को समझ में आए कि आपने उस कंपनी को क्यों चूज किया। इसके अलावा अगर आप हमसे कोई भी क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो #AskGrow लिख के हमसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक Groww के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से Groww के चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस चैनल पे हम हर वीक 3 से 4 वीडियोस एजुकेशनल पर्पज के ऊपर डालते हैं जो आपको एक बहुत ही अच्छा और इंटेलिजेंट इन्वेस्टर बनने में काफी हेल्प कर सकता है। Happy investing.